कल 9 अक्टूबर 2023 को दसवीं कक्षा का social science यानी कि सामाजिक विज्ञान विषय का एग्ज़ाम है ardhvaarshik pariksha के लिए। इसलिए आज मैं आपको इस वीडियो के अंदर social science विषय का जो मैंने सैम्पल पेपर अपने चैनल पर अपलोड किया था ताकि आप इसको सोल्व करके अपने एग्ज़ाम की प्रिपरेशन को चेक कर सकें। इस क्वेश्चन पेपर का आज मैं सॉल्यूशन इस वीडियो के अंदर आपको बताऊंगा। जैसा कि आप देख सकते हैं कक्षा दसवीं का है, social science विषय का है, नब्बे मिनट मिलेंगे इस पेपर को सोल्व करने के लिए और चालीस नंबर का आपका क्वेश्चन पेपर आएगा। क्वेश्चन देखते हैं इसके। सबसे पहले सेक्शन ए आएगा, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन। इसमें एक से ग्यारह तक आपके सभी क्वेश्चन एक एक नंबर वाले आएंगे। पहला क्वेश्चन है इसमें, सरस्वती सिंधु सभ्यता की खुदाई किस वर्ष की गई थी? तो इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो है उन्नीस सौ इक्कीस और बाईस में। तो ऑप्शन सी जो है आपका आंसर है इसका। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, कौन सा देश साथ लेकर चलने वाले संघ का उदाहरण है? तो इसका आंसर है ऑप्शन ए भारत। उसके बाद अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, फलों और सब्जियों की कृषि क्या कहलाती है? तो इसको कहते हैं option C horticulture. Option C जो है इसका आंसर है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, सरदार सरोवर बांध किस नदी पर स्थित है? यानी कि सरदार सरोवर बांध किस नदी पर बना हुआ है? तो इस क्वेश्चन का आंसर है नर्मदा, यानी कि ऑप्शन बी जो है आपका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक नवीकरण योग्य संसाधन का उदाहरण है? यानी कि ऐसा संसाधन जिसको पुनः प्राप्त किया जा सकता है। सॉरी, इसमें लिखा हुआ है नहीं है, यानी कि ऐसा कौन सा संसाधन है जो एक बार समाप्त हो गया उसको दोबारा प्राप्त नहीं किया जा सकता, तो वो है खनिज। तो ऑप्शन सी जो है आपका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा बुद्ध द्वारा दिए गए पहले उपदेश को क्या कहा गया? तो इसका आंसर है धर्म चक्र परिवर्तन। तो ऑप्शन बी जो है आपका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरस्वती सिंधु सभ्यता के किस स्थल से जुते हुए खेत के साक्ष्य मिले हैं? तो इसका आंसर है कालीबंग। तो ऑप्शन सी जो है आपका आंसर है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम कब लागू किया गया? तो इसका आंसर है ऑप्शन बी दो हज़ार पाँच में। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, अवशिष्ट या बाकी बचे विषयों पर कानून बनाने का अधिकार किसके पास है? तो आंसर है इसका ऑप्शन बी केंद्र सरकार के पास। यानी कि ऐसे विषय जिनके ऊपर राज्य सरकार जो है कानून नहीं बना सकती, उनके ऊपर जो है केंद्र सरकार कानून बना सकती है। यानी कि ये वो विषय हैं जिन पर केंद्र सरकार कानून बना सकती है, उसके पास अधिकार होते हैं। अगला क्वेश्चन है, सामुदायिक सरकार का विचार किस देश ने अपनाया? तो आंसर है इसका ऑप्शन ए बेल्जियम ने। उसके बाद अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, भारत के किस क्षेत्र में प्रच्छन्न बेरोजगारी यानी कि छुपी हुई बेरोजगारी पाई जाती है? तो आंसर है कृषि के अंदर।
उसके बाद है section B very short answer type question, दो दो नंबर वाले क्वेश्चन है। इसके अंदर पहला क्वेश्चन है, सरस्वती सिंधु सभ्यता के नगर नियोजन की मुख्य विशेषताएं क्या थीं? आंसर देखें, सरस्वती सिंधु सभ्यता की नगर योजना की मुख्य विशेषताएं निम्नलिखित थी। नंबर वन, सभ्यता के नगरों में पूर्व और पश्चिम दिशा में दो टीले होते थे, यानी कि पूर्व दिशा में और पश्चिम दिशा में टीले पाए जाते थे। पूर्व टीले पर आवास क्षेत्र, यानी कि जो पूर्व का टीला था उस पर आवासीय क्षेत्र थे, यानी कि लोग वहाँ पर रहते थे, तथा पश्चिमी टीले पर दुर्ग स्थित थे, यानी कि पश्चिमी टीले पर जो है दुर्ग बनाए गए थे, एक तरह से यूँ समझ लिए, समझ लीजिए महल। यह नगर मजबूत रक्षा प्राचीर से युक्त, यानी कि इनकी न, इन नगरों की रक्षा जो है मजबूत थी, सुरक्षा जो थी मजबूत थी, जिनमें बुर्ज बने हुए थे, यानी कि सुरक्षा के लिए बुर्ज बने थे। सेकंड पॉइंट है, इस सभ्यता में मुख्य सड़कें नगर को पाँच छः खंडों में विभाजित करती थी, यानी कि इस सभ्यता के अंदर जो सड़कें थी, जो मुख्य सड़कें थी, वो शहर को पाँच छः अलग अलग खंडों में, अलग अलग सेक्शन में डिवाइड करती थी। मोहनजोदड़ो में मुख्य सड़कें 9.15 मीटर, यानी कि जो मोहनजोदड़ो जो शहर है हड़प्पाकालीन सभ्यता का, उसके अंदर 9.15 मीटर तथा गलियां 3.0 मीटर चौड़ी थी, यानी कि जो मुख्य सड़क थी वो तो 9.15 मीटर चौड़ी थी और जो गलियां थी वो तीन, तीन मीटर चौड़ी थी। सड़कें कच्ची होती थी और जो सड़कें थी वो कच्ची थी। उसके बाद है, साफ सफाई का विशेष ध्यान रखा जाता था। कूड़े कचरे के लिए सड़कों के किनारे कूड़ेदान रखे जाते थे, यानी कि इस सभ्यता के दौरान ही लोग जो हैं सफाई का उचित व्यवस्था रखते थे। जो सड़कें थीं उनके किनारों पर कूड़ेदान रखे जाते थे। घरों की नालियाँ सड़क के किनारे बड़े नालों में गिरती थी, यानी कि घरों से जो ना, जो पानी था, जो वेस्टेज पानी था, वो नालों में जाता था नालियों के द्वारा, और उसके पश्चात नालों से पानी को जो है शहर से, नगर से बाहर निकाल दिया जाता था। उसके बाद अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, गौतम बुद्ध के चार आर्य सत्यों का जो सत्य थे उनका वर्णन करें। आंसर देखें, चार आर्य सत्य। पहला है दुख, संसार में जन्म मरण संयोग वियोग लाभ हानि सभी दुख ही दुख हैं। तो पहला इसमें दुख के बारे में बताया गया है कि संसार के अंदर जो जन्म मरण है, मिलना बिछड़ना है, लाभ हानि जो है, ये सभी दुख के कारण है, इन सभी में दुख ही दुख है। उसके बाद दूसरा है दुख का कारण। दुख के कारण क्या है? सभी प्रकार के दुखों का कारण तृष्णा या वासना है, यानी कि वासना को जो है दुखों का कारण बताया है। दुख निरोध, तृष्णा का अंत करके करने से दुख, दुखों से छुटकारा प्राप्त हो सकता है। दुख निरोध यानी कि दुख से कैसे छुटकारा पाया जा सकता है, तो इसमें बताया है कि तृष्णा का अंत करके, अपनी तृष्णा यानी कि वासनाओं का अंत करके दुखों से छुटकारा प्राप्त छुटकारा प्राप्त किया जा सकता है। उसके बाद है दुख निरोध मार्ग। दुखों पर विजय प्राप्त करने के लिए अष्ट मार्ग पर चलना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सत्ता की साझेदारी क्या है? आंसर देखें, सत्ता की साझेदारी एक ऐसी व्यवस्था है जिसके द्वारा समाज के सभी वर्गों को निर्णय निर्माण प्रक्रिया में भागीदार बनाया जाता है। यानी कि इसके अंदर सत्ता की साझेदारी का मतलब ये होता है कि सत्ता के अंदर सभी लोगों का जो है अपना भागीदारी हो, यानी कि क्योंकि क्योंकि सभी जो सभी वर्ग हैं वो अपने अपने नेता को चुनते हैं और जो चुने हुए नेता हैं वो सत्ता के भागीदार बनते हैं, ताकि कोई भी वर्ग यह महसूस ना करे कि उसकी अवहेलना हो रही है। यानी कि सत्ता के अंदर सभी वर्गों को भागीदार बनाया जाता है ताकि कोई भी वर्ग ये महसूस ना करे कि उसकी अवहेलना हो रही है, यानी कि उसको सत्ता में कोई स्थान नहीं दिया गया है। सत्ता की साझेदारी ही वास्तविक लोकतंत्र का मूल मंत्र है, यानी कि सत्ता के अंदर सभी लोगों को भागीदारी देना, यानी कि सभी लोगों का भागीदार बनाना, यही लोकतंत्र का मूल मंत्र है। उसके बाद है सेक्शन सी। सेक्शन सी के अंदर जो है शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है, तीन तीन नंबर वाले। नीचे दिए गए उदाहरण को पढ़िए और दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो यहाँ पर आपको इसको पढ़ना था और फिर इसके जो क्वेश्चन है उनके आंसर बताने थे। तो पहला क्वेश्चन है इसका, कौन सा क्षेत्र भारत में सबसे बड़े उत्पादक क्षेत्र के रूप में उभरा है? तो आंसर है तृतीयक क्षेत्र, जिसको सेवा क्षेत्र भी कहा जाता है। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन था इसमें, जीवन बीमा किस क्षेत्र की गतिविधि है? तो आंसर है तृतीयक क्षेत्र की। और जीडीपी क्या है? जीडीपी किसको कहते हैं? किसी विशेष वर्ष के दौरान किसी देश के भीतर उत्पादित सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं का मूल्य सकल घरेलू उत्पाद कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुउद्देशीय नदी परियोजनाओं के क्या नुकसान हैं? आंसर देखें, बहुउद्देशीय नदी परियोजनाओं की हानियाँ। बहुउद्देशीय मतलब जिसके एक से अधिक उद्देश्य हों। आंसर देखें, नदियों का प्राकृतिक बहाव अवरुद्ध होता है, यानी कि जो नदियों का प्राकृतिक बहाव है, यानी कि प्रकृति ने जो निश्चित किया है बहाव नदियों का, वो अवरुद्ध होता है, यानी कि उसमें रुकावट आती है, जिसके कारण तलछट बहाव कम हो जाता है, यानी कि जो तलछट है उसका बहाव कम हो जाता है। बाँध से होने वाले लाभ को लेकर राज्यों के बीच विवाद भी बढ़ते हैं, यानी कि बाँध से जो लाभ होते हैं उससे राज्यों के बीच विवाद भी बढ़ते हैं। बाँध नदियों को टुकड़ों में बांट देते हैं, यानी कि जो बाँध है नदियों को टुकड़ों में बांट देते हैं, क्योंकि एक ही नदी पर कई जगह जो है बाँध बना दिए जाते हैं, जिससे नदियाँ जो है टुकड़ों में बट जाती हैं, जिससे विशेषकर अंडे देने की ऋतु में जलीय जीवों का नदियों में स्थानांतरण अवरुद्ध हो जाता है। यानी कि इससे नुकसान ये होता है कि जो अंडे देने की ऋतु होती है, यानी कि जब मौसम आता है तो जो जलीय जीव हैं नदियों में एक जगह से दूसरे स्थान पर जा, जाना चाहते हैं, तो उनका जो जाने का जो स्थान है यानी कि जो मार्ग है वो अवरुद्ध हो जाता है, यानी कि रुकावट आती है उसमें। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, ये परियोजनाएँ परियोजनाएँ कुछ सामाजिक आंदोलनों जैसे नर्मदा बचाओ आंदोलन के कारण भी बन गए हैं, यानी कि ऐसी ये जो परियोजनाएँ हैं सामाजिक आंदोलन का कारण भी बन गई हैं, जैसे कि नर्मदा बचाओ आंदोलन जो है वो भी इसी वजह से है। इनका मुख्य विरोध मुख्य रूप से स्थानीय समुदायों के व्यर्थ स्तर पर विस्थापन के कारण है, क्योंकि जो नदियों पर बांध बनाए जाते हैं उसकी वजह से जो स्थानीय जो समुदाय हैं उनको अपनी जगह छोड़कर दूसरी जगह जाना पड़ता है, यानी कि विस्थापित होना पड़ता है, तो इसके ये भी नुकसान है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, भारत के लोगों द्वारा ऊर्जा के किन स्रोतों का प्रयोग किया जाता है, ज्ञात कीजिए। अब से 50 वर्ष पश्चात क्या संभावनाएं हो सकती हैं, यानी कि 50 साल के बाद भारत जो है ऊर्जा के कौन से स्रोतों का प्रयोग करेगा। आंसर देखिए, भारत में लोगों द्वारा प्रत्येक प्रयोग किए जाने वाले ऊर्जा के स्रोत, वर्तमान स्रोत, वर्तमान का मतलब है फिलहाल जो इस समय पर यूज किए जाने वाले स्रोत जो हैं निम्न है। परंपरागत स्रोत कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस और ऊर्जा, ये जो हैं ऊर्जा के जो है परंपरागत स्रोत हैं। उसके बाद है गैर परंपरागत स्रोत सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, बायोगैस, भूतापीय ऊर्जा और ज्वारीय ऊर्जा, ये ऊर्जा के गैर परंपरागत स्रोत हैं। उसके बाद यह संभावना है कि अब से 50 वर्ष बाद भारत ऊर्जा के लिए गैर परंपरागत स्रोतों पर निर्भर करेगा, यानी कि ये बताया गया है कि आज से 50 साल के बाद जो भारत है परंपरागत जो स्रोत हैं उनका उपयोग नहीं करेगा, उनके स्थान पर गैर परंपरागत स्रोतों पर निर्भर रहेगा, यानी कि कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस है, इनका प्रयोग बंद कर देगा। इसका कारण है कि यदि लोग कच्चे तेल का वर्तमान दर से प्रयोग करते रहें, यानी कि इसमें यह बताया गया है कि जो इस समय पर कच्चे तेल का प्रयोग किया जा रहा है, अगर इसी स्पीड से इसका प्रयोग करते हैं तो इसका भंडार अगले लगभग 43 वर्षों में समाप्त हो जाएंगे, यानी कि अगले 43 सालों के बाद जो पेट्रोलियम है वो समाप्त हो जाएगा। तो इसलिए जो है ऊर्जा के जो गैर परंपरागत स्रोत है इनका प्रयोग करना मजबूरी बन जाएगा। उसके बाद है section D long answer type question है, मानव विकास सूचकांक सूचकांक क्या है, मानव विकास सूचकांक के घटकों के विषय में बताइए। और उसके बाद चॉइस में है सरस्वती सिंधु सभ्यता के पतन के कारणों का विस्तार से समझाइए। आंसर देखें पहले पहले वाले का। संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यूएनडीपी द्वारा तैयार एवं प्रकाशित किए गए जीवन सूचकांक के गुणवत्ता को मानव विकास सूचकांक कहते हैं, यानी कि जो यूएनडीपी के द्वारा तैयार किया गया और छपवाया गया है जीवन सूचकांक गुणवत्ता, उसको जो है मानव विकास सूचकांक कहते हैं। इसके अंदर कौन सी चीज़ें शामिल हैं, यानी कि कौन सी चीज़ें देखी जाती हैं। सबसे पहले नंबर पर है दीर्घ आयु, यानी कि जीवन प्रत्याशा।
दीर्घायु से यहाँ तात्पर्य है, यानी कि दीर्घायु का मतलब है यहाँ पर जीवन की आशा से, यानी कि एक व्यक्ति की जो जीवन है वो कितने सालों का होगा, यानी कि कितने वर्षों तक वो जीवित रहेगा। इसका अर्थ है कि एक बच्चा अपने जन्म से कितने वर्ष तक की आयु तक जीवित रहेगा, यह स्वास्थ्य सुविधाओं के स्तर को दर्शाती है। यानी कि जिस देश के अंदर लोगों की जीवन प्रत्याशा जो है अधिक होगी, इसका मतलब है उस देश के अंदर जो स्वास्थ्य सुविधाएँ हैं वो अच्छे स्तर की हैं, यानी कि अच्छे लेवल की हैं। उसके बाद दूसरा पॉइंट है शिक्षा का स्तर। इससे तात्पर्य किसी देश के लोगों द्वारा औसत आधार पर प्राप्त की गई शिक्षा से है, यानी कि इसके अंदर ये देखा जाता है कि औसतन जो है उस देश के लोगों की शिक्षा का स्तर कितना है, यानी कि कितना पढ़े लिखे हैं। उसके बाद है प्रति व्यक्ति आय। इससे अभिप्राय देश के सभी लोगों की औसत आय से है, यानी कि देश के प्रत्येक ना, प्रत्येक नागरिक की जो औसत आय है उससे इसका मतलब है। कम औसत आय निम्न जीवन स्तर को बताते हैं, यानी कि कम औसत आय है तो उस देश का जो जीवन स्तर है लोगों का वो निम्न है, यानी कि कम है। उच्च औसत यानी कि अच्छा औसत उच्च जीवन स्तर को दर्शाती है। उसके बाद है जो चॉइस में था क्वेश्चन, उसका आंसर है ये, संभवतः सरस्वती सिंधु सभ्यता के पतन के अनेक कारण उत्तरदायी रहे होंगे, यानी कि जो सरस्वती सिंधु सभ्यता थी उसका जो पतन हो गया था उसके कई कारण जो है उत्तरदायी रहे थे। पहला कारण है इसमें यह बताया गया है प्रशासनिक शिथिलता। ऐसा माना जाता है कि सरस्वती सिंधु सभ्यता के अंतिम चरण में प्रशासनिक शिथिलता आ गई थी, यानी कि विकास के जो कार्य थे वो बंद हो गए थे, जिसके कारण बस्ती का आकार सीमित हो गया और स्वच्छता में कमी आई। उसके बाद दूसरा कारण बताया गया है कि जलवायु परिवर्तन। सरस्वती सिंधु सभ्यता में वर्षा कम होने के कारण तथा सरस्वती नदी के सूखने के कारण haryana, राजस्थान और पंजाब में इस सभ्यता की बस्तियों का पतन हुआ। तो जलवायु परिवर्तन जो है कारण, एक कारण बताया गया है इस सभ्यता के पतन का। उसके बाद है बाढ़। इस सभ्यता के मोहनजोदाड़ो, चान्हूदड़ो, लोथल और भगत राव नामक स्थानों के उत्खनन से यानी कि खुदाई से बाढ़ के साक्ष्य मिले हैं। खुदाई करने पर जो है बाढ़ आने के साक्ष्य, साक्ष्य का मतलब है सबूत मिले हैं, यानी कि ये पता लगा कि बाढ़ जो है एक कारण हो सकती है इस सभ्यता के विनाश का, जिससे यह अनुमान लगाया गया है कि इस सभ्यता के पतन में बाढ़ की भूमिका रही होगी। उसके बाद है विदेशी व्यापार में गतिरोध। इस सभ्यता के विदेशी व्यापार में कमी आने के कारण अर्थव्यवस्था कमजोर, अर्थव्यवस्था जो है कमज़ोर हो गई, जिससे लोगों के जीवन स्तर में गिरावट आई और सभ्यता का पतन हुआ। यानी कि जो विदेशी व्यापार था वो बंद हो गया और जिसकी वजह से जीवन का जो स्तर था लोगों का उसमें गिरावट आई और इस सभ्यता का पतन हुआ।
उसके बाद है महामारी। मोहनजोदड़ो से प्राप्त बयालीस मानव कंकालों के अध्ययन से पता चला है कि इनमें से इकतालीस लोगों की मृत्यु मलेरिया जैसी महामारी से हुई, यानी कि बारह सॉरी बयालीस मानव कंकाल मिले और उसमें से इकतालीस लोगों के मृत्यु का कारण जो था मलेरिया था, जिससे ये पता चलता है कि इस सभ्यता का पतन का कारण जो है महामारी भी हो सकती है। तो उसके बाद है अगला क्वेश्चन, भारत में चावल के उत्पादन के लिए भौ, आवश्यक भौगोलिक एवं जलवायु दशाओं की व्याख्या कीजिए, जिसके वितरण का भी वर्णन कीजिए। आंसर देखें और जो चॉइस में है, आधुनिक लोकतांत्रिक व्यवस्था में सत्ता की साझेदारी के अलग-अलग तरीके क्या हैं, इनमें से प्रत्येक का एक उदाहरण भी दें। आंसर देखिए, भारत में अधिकांश लोगों का खाद्यान्न चावल है, यानी कि भारत के अंदर अधिक अधिकतर लोग जो है चावल खाते हैं। हमारा देश विश्व में चीन के बाद दूसरा सबसे बड़ा चावल उत्पादक देश, यानी कि चीन के बाद दूसरे नंबर पर भारत में ही सबसे ज़्यादा चावल उत्पन्न किया जाता है। यह खरीफ की फसल है। भौगोलिक परिस्थितियाँ, भौगोलिक परिस्थितियों में सबसे पहले है तापमान। चावल की कृषि के लिए अधिक तापमान की आवश्यकता होती है, इसलिए 25 डिग्री सेल्सियस से अधिक तापमान आवश्यक है, यानी कि चावल की खेती के लिए 25 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा तापमान होना चाहिए। उसके बाद है वर्षा, इसके लिए अधिक पानी की आवश्यकता होती है। पकने तक इसकी जड़ें पानी में डूबी रहनी चाहिए, यानी कि जब तक चावल की फसल पक नहीं जाती तब तक इसकी फसल की जो जड़ें हैं वो पानी में डूबी रहनी चाहिए। इसके लिए 100 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा होनी चाहिए। कम वर्षा वाले भागों में सिंचाई की व्यवस्था होनी चाहिए, यानी कि जहाँ पर कम कम वर्षा होती है वहाँ पर सिंचाई के साधन अच्छे होने चाहिए। उसके बाद है भूमि, चावल के लिए समतल भूमि होनी चाहिए। मिट्टी, इसके लिए जलोढ़ तथा चीका युक्त मिट्टी उपयुक्त रहती है ताकि उसमें अधिक समय तक पानी खड़ा रह सके। उसके बाद है श्रमिक, इसकी कृषि के लिए सारे काम हाथ से करने पड़ते हैं, इसलिए इसकी कृषि के लिए अधिक श्रमिकों की आवश्यकता होती है, यानी कि अधिक मजदूरों की आवश्यकता होती है। उसके बाद वितरण, चावल उत्तर और उत्तर पूर्वी मैदानों, तटीय क्षेत्रों और डेल्टाई प्रदेशों में उगाया जाता है। नहरों के जाल और नलकूपों की अधिकता के कारण पंजाब, haryana, पश्चिमी उत्तर प्रदेश और राजस्थान के कुछ कम वर्षा वाले क्षेत्रों में भी चावल की फसल उगाना संभव हो गया है, क्योंकि यहाँ पर जो है नहरों और नलकूपों की व्यवस्था है। उसके बाद है उत्पादक क्षेत्र, पश्चिमी बंगाल, पूर्वी उत्तर प्रदेश, पूर्वी मध्य प्रदेश, बिहार, आंध्र प्रदेश और संपूर्ण उड़ीसा में उगाया जाता है। उत्पादन भारत में उन्नीस सौ पचास इक्यावन में चावल का उत्पादन 206 लाख टन हुआ। उसके बाद 2008 और 9 में भारत में चावल का उत्पादन 927 लाख टन हुआ और 2015-16 में एक हज़ार 36 लाख टन चावल का उत्पादन हुआ। तो ये था आपका कक्षा दसवीं का social science यानी कि सामाजिक विज्ञान विषय के सैंपल पेपर अर्धवार्षिक परीक्षा के लिए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल के बटन के ऊपर क्लिक कर लें ताकि जब नेक्स्ट वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।